वैन के थाप द्वारा लिखा गया पुस्तक Hindi audio super trader book. Part 24 बाजार विश्वास जब आप व्यापार करते हैं तो आप शायद सोचते हैं कि आप बाजारों में व्यापार करते हैं। हालाँकि, आप बाजारों का व्यापार नहीं करते हैं, इसके बजाय, आप बाजारों के बारे में अपने विश्वासों का व्यापार करते हैं। मेरा क्या मतलब है जब मैं कहता हूँ, हम केवल बाजारों के बारे में अपने विश्वासों का व्यापार करते हैं। आइए कुछ कथनों को देखें और देखें कि आप उनके बारे में क्या विश्वास करते हैं। बाजार एक खतरनाक जगह है जिसमें निवेश करना है। आप सही कह रहे हैं, बाजार निवेश करने के लिए एक सुरक्षित जगह है। आप सही कह रहे हैं, वॉल स्ट्रीट बाजारों को नियंत्रित करता है। और यह छोटे आदमी के लिए कठिन है। सही कहा, आप बाजारों में आसानी से पैसा कमा सकते हैं। आप सही कह रहे हैं, बाजारों में पैसा कमाना मुश्किल है। यदि आप वास्तव में ऐसा मानते हैं तो आप सही हैं, लाभप्रद। व्यापार करने से पहले आपके पास बहुत सारी जानकारी होनी चाहिए। आप सही कह रहे हैं, क्या आप विषय पर ध्यान देते हैं? आप इनमें से हर एक विश्वास के बारे में सही हैं चाहे आपने उनमें से किसी के लिए हाँ या ना कहा हो। यदि आप इनमें से किसी भी कथन पर विश्वास नहीं करते हैं, तो इसके बजाय आप किस पर विश्वास करते हैं? आप इसके बारे में भी सही हैं। हालाँकि कोई वास्तविक सही या गलत उत्तर नहीं है। कुछ लोगों का विश्वास समान होगा और वे आपसे सहमत होंगे, और अन्य नहीं करेंगे। इसलिए, बाजारों के बारे में आपकी जो भी मान्यताएँ हैं, वे आपकी सोच और आपके बाद के कार्यों को निर्देशित करेंगे। आइए एक अवधारणा को देखें जो काम करती है, निम्नलिखित प्रवृत्ति। एक अच्छा ट्रेंड फॉलोअर बनने के लिए आपको किसी ऐसी चीज़ की पहचान करके शुरुआत करनी चाहिए जो चलन में है। एक बार ऐसा करने के बाद आपको प्रवृत्ति पर कूदना होगा। शायद रिट्रेसमेंट के बाद। ध्यान दें कि मैंने ट्रेंड फॉलोइंग के बारे में दो बयान दिए हैं। वे दोनों कथन विश्वास हैं। ज़रूरी नहीं कि वे सच हों। वे मेरे लिए वास्तविकता को व्यवस्थित करने का मेरा तरीका मात्र हैं। बहुत से लोग, यानी अन्य प्रवृत्ति अनुयायी, उस वास्तविकता को साझा कर सकते हैं। लेकिन यह अभी भी कुछ मान्यताओं पर आधारित है। आपके पास ऐसे विश्वास हो सकते हैं जो एक प्रवृत्ति अनुयायी बनना बहुत कठिन बना देंगे।
स्टॉक ने अभी नई ऊंचाई बनाई है। मैं एक ऐसे शेयर को कैसे खरीद सकता हूँ जिसने एक नई ऊंचाई बनाई है? कुछ लोगों के लिए ट्रेंड फॉलोइंग काम करती है, लेकिन जब मैं एक नई ऊंचाई पर पहुँचता हूँ तो यह बाजार में एक महत्वपूर्ण मोड़ हो सकता है। जब भी मैं बाजार में प्रवेश करता हूँ तो यह वॉल स्ट्रीट के लिए एक संकेत है कि मैंने जो किया उसके विपरीत किया। मोमेंटम ट्रेडिंग काम नहीं करती है। आपको मूल्य खरीदना होगा। शेयर बाजार का रुझान बहुत अच्छा नहीं है। यह बहुत तड़का हुआ होता है। ध्यान दें कि ये सभी मान्यताएँ हैं। फिर भी यदि आप इनमें से किसी भी चीज़ पर विश्वास करते हैं तो आप एक प्रवृत्ति अनुयायी कैसे हो सकते हैं? क्या आप यह देखना शुरू कर रहे हैं कि विश्वास आपके व्यापारिक व्यवहार को कैसे आकार देते हैं? आइए एक और तरीका देखें जो काम करता है, मूल्य व्यापार। एक मूल्य व्यापारी होने के लिए आपके पास शायद निम्नलिखित में से एक या अधिक विश्वास होना चाहिए। जब मैं कम मूल्य वाली चीजें खरीदता हूँ तो धैर्य के साथ वे उचित मूल्य की ओर बढ़ेंगे और मैं पैसा कमाऊँगा। जब मैं उन चीजों को खरीदता हूँ जिनका मूल्यांकन नहीं किया जाता है, तो वे अंततः अधिक मूल्यवान हो जाएँगे और तभी मुझे बेचना चाहिए। जब कुछ का मूल्यांकन नहीं किया जाता है। डॉट डॉट जब कई सफल मूल्य निवेशक होते हैं तो कुछ अधिक मूल्यवान होता है। लेकिन आप शायद एक मूल्य व्यापारी नहीं हो सकते हैं यदि आप मानते हैं कि पैसा बनाने के लिए चीजें आपके पक्ष में तेजी से आगे बढ़ रही हैं। इसके अलावा, यदि आप कम मूल्य के शेयर खरीदते हैं तो लाभ कमाने में हमेशा के लिए लग सकता है। लेकिन आप हर दिन पैसा कमाना चाहते हैं। आपको बाजार के बारे में अपने विश्वासों का पता लगाने के लिए मेरा उद्देश्य आपके व्यापार करने के तरीके पर प्रमुख प्रभाव दिखाना है। बाजार के बारे में अपने विश्वासों को लिखें और जिस तरह से आपको व्यापार करना चाहिए। आपने इस अभ्यास को तब तक पूरा नहीं किया है जब तक आप 200 या अधिक विश्वासों को लिख नहीं लेते। यदि आपको यह मुश्किल लगता है तो चार्ट को देखने का प्रयास करें और भविष्यवाणी करें कि आगे क्या होगा। आपकी मान्यताएँ निम्नलिखित श्रेणियों में आ सकती हैं। मैं बाजार के बारे में क्या विश्वास करता हूँ? मैं ट्रेडिंग के बारे में क्या विश्वास करता हूँ? मुझे विश्वास है कि कौन सी व्यापारिक अवधारणाएँ काम करती हैं? जोखिम प्रबंधन के कौन से सिद्धांत काम करते हैं? सर्वश्रेष्ठ व्यापारी कैसे व्यापार करते हैं? सबसे अच्छे व्यापारियों में से कौन है और वे क्या मानते हैं कि मुझे विश्वास है? बाजारों में पैसा बनाने के रहस्य क्या हैं? मैंने हाल ही में ट्रेडिंग के बारे में क्या पढ़ा है जो मेरे साथ प्रतिध्वनित होता है?
जब मैं भविष्यवाणी करने की कोशिश करता हूँ कि चार्ट से स्टॉक क्या करेगा तो मेरे लिए कौन सी अवधारणाएँ आती हैं? आपको एक नमूना देने के लिए, यह मेरी मान्यताओं की एक सूची है, लगभग हर श्रेणी में से एक। मेरा मानना कि हम एक लंबे भालू बाज़ार में हैं, जिसमें बाज़ार का मूल्यांकन, मूल्य, आय अनुपात, एकल अंकों की सीमा तक नीचे चला जाएगा। मेरा मानना कि जब भी आप किसी व्यापार में प्रवेश करते हैं तो आपको उस बिंदु को जानना चाहिए जिस पर आप कहने को तैयार हैं। मैं इस व्यापार के बारे में गलत था, और बाहर निकल जाओ। यह आपका स्टॉप लॉस पॉइंट है। मुझे ऐसे शेयरों का व्यापार करना पसंद है जो बहुत ही कुशल हैं, यानी बहुत कम अस्थिरता के साथ आगे बढ़ना। कभी कभी चुनने के लिए बहुत सारे कुशल स्टॉक होते हैं, और कभी कभी कोई नहीं मिल पाता है। जब आप किसी व्यापार से बाहर हो जाते हैं तो सुनिश्चित करें, यदि आप कर सकते हैं, कि आप उस व्यापार में अपनी इक्विटी का एक प्रतिशत से अधिक नहीं खोते हैं। सबसे अच्छा व्यापारी एक जगह ढूंढकर व्यापार करते हैं जो उन्हें फिट बैठता है और फिर उस जगह में एक विशेषज्ञ बन जाता है। पैसा बनाने के रहस्यों में से एक है सुविचारित उद्देश्यों का होना और फिर यह समझना कि आप उन उद्देश्यों को स्थिति के आकार के साथ पूरा करते हैं। मैंने हाल ही में ट्रेडिंग के बारे में क्या पढ़ा है जो मेरे साथ प्रतिध्वनित होता है? मैंने अभी अभी वारेन बफे के एक उद्धरण पर ध्यान दिया। विविधीकरण न सोचने का एक विकल्प है। हर विश्वास मुझ पर फिट बैठता है। हो सकता है कि वे आप पर बिल्कुल भी फिट न हो। हालाँकि, मेरा मानना कि एक व्यापारी निवेशक के रूप में आपको परेशानी होगी यदि आप उनमें से कुछ मान्यताओं, यानी दूसरी, पांचवीं, छठी और सातवीं की उपेक्षा करते हैं। लेकिन यह एक और कहानी है। वैसे भी, आपका काम अब प्रत्येक श्रेणी से 10 से 15 मान्यताओं को लिखना है। जब आप अभ्यास समाप्त कर लें तो प्रत्येक विश्वास को देखें और इसे विश्वास परीक्षा प्रतिमान के माध्यम से चलाएँ। मुझे विश्वास किसने दिया, यह कहाँ से आया? यह विश्वास मुझे क्या देता है? कम से कम पाँच चीज़ों की सूची बनाएँ। यह विश्वास मुझे क्या देता है? कम से कम पाँच चीज़ों की सूची बनाएँ। क्या यह विश्वास उपयोगी है? या कोई अधिक उपयोगी विश्वास है? क्या यह विश्वास मुझे सीमित करता है? मैं इसे कैसे बदल सकता हूँ ताकि यह कम सीमित हो? अगर मैं इसे बदल नहीं सकता, तो क्या विश्वास पर कोई आरोप है?
यदि यह उपयुक्त है, तो मैं इसे कैसे परिभाषित करूँ? जैसे प्रश्न पूछें और मुझे कैसे पता? शीर्ष व्यापारियों के मॉडलिंग में मेरा काम बताता है कि यदि आपको अच्छा करना है तो आपके पास एक व्यापार प्रणाली होनी चाहिए जो आपको फिट करे। अपने विश्वासों को लिखकर आप एक व्यापार प्रणाली विकसित करने के अपने रास्ते पर हैं जो ऐसा करता है।